हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका एक बार से Crazy Crypto MINTOO में। आज हम बात करेंगे shiba inu की। कुछ लेटेस्ट अपडेट हैं और एक तरह से प्राइस प्रिडिक्शन है उसका। तो आज हम बात करते हैं shiba inu की, क्योंकि अच्छा market चल रहा है और market एक तरह से स्टेबल है। shiba inu की बात करने से पहले मैं आपसे एक ज़रूरी बात करना चाहूँगा कि आप चैनल को बीच में स्किप ना करें, क्योंकि बहुत सी जानकारियाँ चैनल के बीच में आती हैं या वीडियो के लास्ट में आती हैं। तो आप वीडियो को पूरा देखें और चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। चलिए अब बात करते हैं थोड़ा पहले market की। market अभी पहले स्टेबल है, थोड़ा सा market अभी थोड़ा सा एक तरह से देखा जाए तो अपने आप को एक जगह पे स्थिर किए हुए है। वही अपना थोड़ा सा थोड़ा सा डाउन, थोड़ा सा थोड़ा सा डाउन होता है। अप्रैल के पहले हफ्ते में जो है थोड़ा सा जो है market अपने आप को एक तरह से कहेंगे तो करेक्शन कर रहा है। तो उम्मीद है कि दूसरे हफ्ते से market शायद थोड़ा सा अप होना शुरू होगा और ये डॉलर का आप एक तरह से फिफ्टी थाउजेंड क्रॉस करने की उम्मीद है। तो अभी market थोड़ा सा अपने आप को करेक्ट कर रहा है। तो <clears throat> बाकी अभी बिटकॉइन का प्राइस भी जो है वही अपने आप को स्टेबल किए हुए है। अभी बिटकॉइन का प्राइस आपका ना ऊपर जा रहा है ना नीचे जा रहा है, वही अपना forty six, forty seven, forty six, forty seven उसी के रेंज में चल रहा है। तो एक तरह से हाँ, इथेरियम का प्राइस ज़रूर थोड़ा सा अभी अप में है, क्योंकि इथेरियम का प्राइस जो था उससे काफ़ी अप में है। तो इथेरियम प्राइस जो है उसमें ज़रूर अभी थोड़ा सा बुलिश ट्रेंड है। बाकी हाँ, बिटकॉइन आपका अभी करेक्शन मोड में है। तो market ठीक है, market में ये ऐसा नहीं है कि आप market जो है डाउन ट्रेंड में है, ऐसा नहीं है। market एकदम ठीक है, market अपनी जगह पर सही चल रहा है और अपने आप को स्टेबल किए हुए है। अब बात करते हैं हम shiba inu की। तो shiba inu आजकल जो है थोड़ा सा जो है हाईलाइट में है, लाइमलाइट में है। उसकी वजह भी है क्योंकि shiba inu जो है एक तरह से डॉगी कॉइन किलर के तौर पर देखा जाता है और उसके बाद ही आया है डॉगी, डॉगी कॉइन के बाद, तो उसको उसके किलर के रूप में देखा जाता है। अब इसका प्राइस जो है पॉइंट जीरो जीरो वन या point zero zero one, point zero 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 one या पॉइंट जीरो जीरो वन क्या 2022 में जा सकता है? हम तो यही उम्मीद करते हैं कि जा सकता है। shiba inu वो सब कर सकता है जो हम सोचते भी नहीं। और आपने इसका देखा ही है कि इसका रिटर्न जब ये देने पे आता है तो ये सारे बैरियर्स तोड़ देता है। तब कोई भी बैरियर इसके लिए मायने नहीं रखता। जो हम ये लोग कहते हैं कि ये इसका बेस लाइन है या ये इसका सपोर्टिंग प्राइस है, ऐसा कुछ भी नहीं देखता उस टाइम ये, जब ये सारी बेस लाइनें तोड़ देता है।
तो ये प्राइस क्या 2022 में हो सकता है? सब अगर मेरी पूछ मुझसे पूछते हो तो बिल्कुल हो सकता है। और shiba inu में ये पोटेंशियल है ये सब करने की, और किसी कोइन की तो नहीं पता, लेकिन हाँ shiba inu में इतनी पोटेंशियल है कि ये सब कर सकता है। उसकी वजह भी है, उसकी वजह है उसका अभी Metaverse लैंड रिलीज करना, shiba inu nfts। और इतना ही नहीं, अभी एक बहुत बड़े व्हेल ने जो है shiba inu 86 billion shiba inu खरीदे हैं, प्लस इसकी अभी लेटेस्ट बर्निंग भी हुई है। तो जब इतने सारे पॉजिटिव चीज़ें किसी एक कॉइन में होती हैं तो प्राइस तो अप होना ही है। तो दूसरा, shiba inu का जो Metaverse लैंड है उनको अभी थोड़ा सा एक तरह से लॉक किया गया है, यानी स्टार्टिंग में केवल उन्हीं लोगों को ये लैंड मिलेगा जिनके पास सिबोसिस nfts या लीज होल्डर्स जो हैं, यानी जिन लोगों ने पहले ही से ये ले रखे हैं उन्हीं को अभी जो है Metaverse लैंड खरीदने की इजाज़त है। यानी एक अभी आम पब्लिक को ये चीज़ नहीं मिलेगी, यानी एक तरह से प्रेफरेंस, यानी जिनके पास सिबोसिस एनएफटी और आपका लीज जो होल्डर हैं उनको आपको ये Metaverse लैंड्स मिल जाएंगे, यानी वो लोग जो है पहले इनको ले सकते हैं, बाकी और बाद में सबके लिए होगा। इनका अपना जो है क्वार्टर टू में ब्लॉकचेन भी प्लानिंग में है। shiba स्वैप तो आ चुका है, shiba स्वैप मार्केट में आ चुका है। हाँ, क्वार्टर टू में इनका जो है ब्लॉकचेन भी है। ब्लॉकचेन इसलिए क्योंकि जो आपका ट्रांजैक्शन फ़ी लगता है बहुत ज़्यादा लगता है, तो इनकी ये प्लानिंग है कि हम अपनी ब्लॉकचेन लाएंगे तो जो ट्रांजैक्शन फ़ी लगेगा वो बचेगा, क्योंकि ट्रांजैक्शन फ़ी जो लगती है वो भी उससे हम कॉइन खरीद सकते हैं, तो ये एक तरह डबल प्रॉफिट है। तो इस वजह से इनकी प्लानिंग है कि हम अपनी ब्लॉकचेन भी लाएं और वो क्वार्टर टू में प्लानिंग में है भी। तो ये इतनी सारी चीज़ें हैं shiba inu के अंदर, तो इससे ये उम्मीद है कि हमारा जो प्राइस हम जो सोचते हैं 2022 में zero point triple zero one या zero point double zero one, इन दोनों प्राइस में से ये एक प्राइस shiba inu अचीव कर सकता है, ये पूरी पूरी उम्मीद है। क्यों, जो इनका रोड मैप है उस हिसाब से ये प्राइस अचीव shiba inu 100% करेगा। थोड़ा सा इनकी टोकनोमिक्स बता देते हैं क्या है 24 आवर का। shiba inu का जो ट्रेडिंग वॉल्यूम है 24 आवर का 1.12 बिलियन का है। 24 आवर का ट्रेडिंग वॉल्यूम है वो 1.12 बिलियन का है, यानी इतना जो है इनका ट्रेडिंग, ट्रेडिंग वॉल्यूम जब आएगा तो ऑब्वियसली बात है कि जो है shiba inu का प्राइस अप होगा होगा, यानी अभी भी वो पोटेंशियल है। बेशक उसने अपने को एक बहुत आ, आ, क्या कहेंगे उसको बड़ा ऑल टाइम हाई बनाया है, लेकिन फिर भी अभी वो अभी इतनी कैपेसिटी रखता है कि वो अपना ऑल टाइम हाई भी तोड़ने की पूरी गुंजाइश है उसकी, वो अपना ऑल टाइम हाई भी ब्रेक कर सकता है। ये 24 आवर में 23% अप हुआ है। जो ट्रेडिंग वॉल्यूम है 24 आवर का वो 23% अप कर सकता है। और मार्केट में अभी भी वो अपने 15 नंबर पर रैंक करता है। जो कॉइन को रैंकिंग मिली होती है वो उसमें अभी भी shiba inu अपना वही कभी 14 कभी 15 कभी 14 कभी 15, लेकिन अभी आजकल जो है 15 नंबर पे रैंकिंग है इसकी। shiba inu के होल्डर्स जो है 1.13 मिलियन है, तो होल्डर्स भी इंक्रीज हैं, कम नहीं हुए हैं। हाँ, थोड़ा सा भी बीच में जब ये इंडिया में टैक्स लागू हुआ तब थोड़ा सा होल्डर्स में होल्डर्स की संख्या में कमी आई थी, लेकिन फिर भी अभी 1.13 मिलियन होल्डर्स ऑलरेडी हैं। और अभी जो आजकल मार्केट करंट प्राइस चल रहा है shiba inu का, वो आपका वही ट्वेंटी ट्वेंटी नाइनटीन ट्वेंटी नाइनटीन की सीरीज में चल रहा है। ये इंडियन रुपीज़ की बात कर रहा हूँ। और आपकी लिस्टिंग जो है लगभग 185 एक्सचेंजेस पर हो चुकी है shiba inu की, लेकिन अभी भी एक मेजर लिस्टिंग बाकी है और वो है रॉबिनहुड। तो आप ये लगाइए, अगर ये मेजर लिस्टिंग रॉबिनहुड वाली भी हो, हो जाती है तो प्राइस में कितना बूम आएगा, जबकि 185 अप्रोक्स हो चुकी है लिस्टिंग एक्सचेंज पर, लेकिन अभी भी एक मेजर लिस्टिंग बाकी है, वो है रॉबिनहुड। और shiba inu का जो मार्केट कैप है, टोटल मार्केट कैप है, वो 14.5 बिलियन का हो चुका है। आप ये देखिए 14.5 बिलियन डॉलर का हो चुका है। तो देखिए मेरे हिसाब से जो कॉइन में पोटेंशियल होनी चाहिए वो है, और ये अपना ऑल टाइम हाई अचीव करेगा। जो इसने ऑल टाइम हाई बनाया था उसको भी ब्रेक करेगा आने वाले वक्त में। अब कोई भी ऐसी नेगेटिव न्यूज़ मार्केट में नहीं है जिसकी वजह से मार्केट पे किसी तरह का कोई बुरा इम्पैक्ट पड़े। मार्केट अभी बिल्कुल सही है, थोड़ा स्टेबल है अभी, लेकिन मार्केट का ट्रेंड बिल्कुल ठीक है, कोई बैड न्यूज़ नहीं है मार्केट में। इसलिए जो है मार्केट अब नेक्स्ट वीक से बुलिश ट्रेंड में जाना शुरू करेगी। आगे और किसी कॉइन के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।